ज़रूर, यहाँ दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे डीडीएलजे की कहानी का संक्षिप्त सारांश दिया गया है। फिल्म की शुरुआत राज, शाहरुख खान और सिमरन काजोल की यूरोप यात्रा पर मुलाकात से होती है। वे शुरू में साथ नहीं मिलते, लेकिन समय के साथ वे करीब हो जाते हैं और प्यार में पड़ जाते हैं। हालाँकि सिमरन की पहले से ही कुलजीत नाम के एक व्यक्ति से सगाई हो चुकी है और उसके पिता चौधरी बलदेव सिंह अमरीश पुरी बहुत पारंपरिक और रूढ़िवादी हैं। उसने कुलजीत से शादी में सिमरन का हाथ बंटाने का वादा किया है और जोर देकर कहा है कि वह उसकी इच्छाओं का पालन करे। राज और सिमरन यूरोप में अलग हो जाते हैं, लेकिन राज सिमरन के पिता का दिल जीतने के लिए भारत जाने का फैसला करता है और सिमरन को उससे शादी करने के लिए मना लेता है। राज कुलजीत का दोस्त बनकर सिमरन के परिवार से दोस्ती करने में कामयाब हो जाता है, लेकिन सिमरन उसके इरादों से सावधान है। जैसे-जैसे शादी की तारीख नजदीक आती है, राज और सिमरन एक साथ रहने के लिए बेताब हो जाते हैं। वे भागने की योजना बनाते हैं, लेकिन यह तब विफल हो जाता है जब सिमरन की बहन अपने पिता को उनके इरादों के बारे में बताती है। बलदेव गुस्से में है और सिमरन को कुलजीत से तुरंत शादी करने का आदेश देता है। अंत में राज और सिमरन बलदेव को समझाने में सक्षम होते हैं कि उनका प्यार सच्चा है और वह उन्हें शादी करने के लिए राजी हो जाता है। बलदेव की स्वीकृति और आशीर्वाद के साथ एक ट्रेन में सूर्यास्त में सवारी करने वाले युगल के साथ फिल्म समाप्त होती है। पूरी फिल्म के दौरान कई यादगार दृश्य हैं, जिसमें प्रसिद्ध पलट दृश्य भी शामिल है, जहां राज सिमरन को मुड़कर उसे देखने के लिए कहता है, और वह दृश्य जहां राज सिमरन को सरसों के खेत में नृत्य करना सिखाता है। कुल मिलाकर दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे एक क्लासिक प्रेम कहानी है जो दुनिया भर के बॉलीवुड प्रशंसकों की पसंदीदा बन गई है।